गुड मॉर्निंग, आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। प्यारे बच्चों, आप लोग TGT की परीक्षा दे रहे हो या PGT की परीक्षा दे रहे हो, जिस किसी की परीक्षा दे रहे हो, आपको सबसे पहले जिस टॉपिक को आपने पढ़ा है उससे संबंधित हर एक चीज़ को माइन्यूटली अध्ययन करो, एलाबोरेटली देखो कि हम कहाँ तक अपनी चीज़ों को ठीक कर पा रहे हैं और कहाँ तक हमारा काम सही नहीं हो पा रहा है। तो आज मैं आपको एक प्रैक्टिस सेट लेकर के आई हूँ जिसमें एमसीक्यू क्वेश्चंस है। मैंने कलर पर आपको काफ़ी क्वेश्चंस कराए हुए हैं पहले भी और पढ़ाया भी है डिटेल्स में। तो आज मैं आप लोगों के बीच में कुछ क्वेश्चंस लेकर के आई हूँ। इस क्वेश्चंस का जवाब आपको देना है और आप देखते हैं कि कितने क्वेश्चंस आप सही जवाब दे पाते हैं। मैं इसका आंसर आपको इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगी। मैं नहीं चाहती हूँ कि अभी आपको मैं आंसर दूँ, और अगर आप चाहोगे कि मैडम साथ के साथ आंसर दे दो तो मैं साथ के साथ भी आंसर दे देती हूँ। तो चलो, आपका समय भी ख़राब नहीं हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओगे देखोगे काफ़ी टाइम लगेगा, तो मैं चाहती हूँ कि चलो क्वेश्चन आपको साथ के साथ क्वेश्चन का इस आंसर को भी दे दूँ। जहाँ ज़रूरत होगी वहाँ पर मैं इसको व्याख्या भी कर दूँगी। तो चलिए क्वेश्चन को शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बालकों के कक्ष में सज्जा की जानी चाहिए या बालकों के कक्ष की सज्जा की जानी चाहिए किस रंग से? मैंने क्वेश्चन आपको रंग से पूछा है, पढ़ाया मैंने रंग पर है, तो इसी संबंधित क्वेश्चंस पूछ रही हूँ। पहला प्रश्न है आपका, बालकों के कक्ष में सज्जा की जानी चाहिए। ऑप्शन आपके पास हरा, दूसरा है नीला ना, नारंगी, तीसरा है गुलाबी और चौथा है बैंगनी। किस कलर से आप सज्जा करेंगी बालकों के कक्ष की, ये बताइए आप। किसी को पता है? बालकों के कक्ष में सज्जा की जानी चाहिए। ऑप्शन हरा, दूसरा नीला नारंगी, तीसरा गुलाबी और चौथा बैंगनी। करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर है आपका गुलाबी या गुलाबी के साथ लाल नारंगी या लाल रंग की सज्जा की जाना चाहिए। क्यों? इसलिए कि बच्चे चंचल होते हैं और गुलाबी रंग प्रसन्नता और आनंद का परिचायक होता है, इसलिए गुलाबी रंग से कमरे की सज्जा की जानी चाहिए। लाल रंग का भी उपयोग जगह-जगह पर किया जाना चाहिए, जिससे उनके चंचलता, उनका शोखपन का अंदाज़ा लगता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया हमारा? गुलाबी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, चटकीले एवं भड़कीले रंग का प्रयोग चिकनी सतह पर, अगर सतह चिकना है, फ्लावर पॉट आपका चिकना है, परिधान आपके चिकने हैं तो चटकीले एवं भड़कीले रंग का प्रयोग चिकनी सतह पर, ऑप्शन आपके पास कम किया जाना चाहिए, अधिक किया जाना चाहिए, उपरोक्त दोनों ही या इनमें से कोई नहीं। क्या है करेक्ट आंसर? करेक्ट आंसर आपका कम किया जाना चाहिए। चटकीले और भड़कीले रंग का प्रयोग चिकनी सतह पर कम से कम किया जाना चाहिए। अधिक करोगे तो आंखों को चुभने लगता है। जैसे साटिन है, रियोन है, सिल्क है, तो इसमें चटकीले और भड़कीले रंग का प्रयोग बहुत अधिक नहीं किया जाना चाहिए। जो रुखड़े सतह है, जिनकी सतह रुखड़ी है, उस पर आप चटकीले और भड़कीले रंग का अगर प्रयोग करेंगे तो उतना ज़्यादा वो आंखों को नहीं चुभेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जिस कमरे में आमोद प्रमोद किए जाने हों उसे सजाना चाहिए। जिस कमरे में आप एंजॉय करते हो, आमोद प्रमोद करते हो, चाहे वो बैठक कक्ष हो आपका या कोई ऐसा कमरा है जहाँ दोस्त वगैरह बैठते हैं, आमोद प्रमोद करते हैं, उस कमरे को सजाना चाहिए किस रंग से? पीले रंग से, आसमानी रंग से, सफ़ेद रंग से या उपरोक्त सभी। इसका आंसर मैं आप पर छोड़ती हूँ, देखते हैं आपको कितना आता है। और इसका आंसर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी बता दूंगी। पीले रंग से करना चाहिए, आसमानी रंग से करना चाहिए, सफ़ेद रंग से करना चाहिए या उपरोक्त सभी रंग का उपयोग जिस कमरे में आमोद प्रमोद है उसमें उस कमरे को सजाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी स्टूडेंट्स हो, पढ़ रहे हो, आगे की तैयारी कर रहे हो, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये है कि अध्ययन कक्ष के लिए उपयुक्त रंग है। स्टडी रूम, स्टडी रूम के लिए कौन सा उपयुक्त रंग है? पहला है क्रीम, दूसरा नारंगी, तीसरा गुलाबी, चौथा भूरा। बहुत इजी क्वेश्चन है, इसका भी आंसर आप दे दोगे, मैं अभी नहीं बताऊंगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, ठीक है। इन दोनों का जिसमें आप हंसी मजाक करते हो, हंसी ठट्ठा करते हो, उस कमरे को किस रंग से सजाना चाहिए, इसका आंसर आप देंगे। और जो अपने स्टडी रूम, स्टडी रूम का कैसा कमरा होना चाहिए, उसका रंग कैसा होना चाहिए, उसकी सजावट कैसी होनी चाहिए, क्योंकि सभी आप स्टूडेंट हो तो आप बताओगे इसका, ठीक है। स्टडी रूम के लिए क्या चाहिए? एकाग्रता चाहिए। एकाग्रता के लिए कौन सा रंग आपका सहायक होगा, ये आप बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृद्धों के कमरे की सज्जा के लिए उपयोग में लेना चाहिए। जो ओल्ड एज है, जो साठ पार है, उनका कमरा किस रंग से सजा होना चाहिए? सफ़ेद रंग से, हल्का नीला रंग से, भूरा रंग से, या केवल सफ़ेद रंग हल्का नीला? वृद्धजन का कमरा सफ़ेद या हल्का नीला रंग से पुता हुआ होना चाहिए। दीवारें और सजावट भी इसी रंग से मिलता जुलता करना चाहिए, क्योंकि वृद्धावस्था तक इंसान की बहुत सारी जो आकांक्षा इच्छाएँ यद्यपि रहती, बनी रहती हैं, लेकिन उनकी एनर्जी कम होती है, उनको अब एकाग्रता की आवश्यकता होती है, अब उनको भगवत भजन की आवश्यकता होती है। अगर अभी भी वो लोलुपसा करते हैं तो ये सही नहीं होता है। अब वृद्ध जन ज़्यादा टोकते हैं अपने बेटों को, बहुओं को, पोते पोतियों को, दोहितों को, बेटी दामाद को, कोई उनकी सुनता नहीं है, वो चुप ही रहते हैं। तो बेहतर यही होता है कि उनके कमरे को अगर हम सफ़ेद रंग या हल्के नीले रंग से सजाते हैं, उनको ज़्यादा मानसिक शांति मिलती है, इसलिए उनके कमरे को सफ़ेद या हल्के नीले रंग से सजाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलो, गृह स्वामी का कक्ष में रंग होना चाहिए। गृह स्वामी के कक्ष में रंग होना चाहिए, कैसा रंग होना चाहिए? पीला, नीला या भूरा? जो घर का मालिक है उसका कक्ष किस रंग से सजा होना चाहिए, ये बताओ। पीला, नीला, हरा या भूरा? गृह स्वामी का कक्ष सजा होना चाहिए नीला रंग से, क्योंकि नीला रंग शीतलता, सुख, शांति और आरामदायिकता आरामदायिकता का प्रतीक होता है। तो गृह स्वामी अगर शांत नहीं रहेगा, अगर शीतल नहीं रहेगा, अगर उसका स्वभाव भड़कालू रहेगा, चिड़चिड़ापन उसका स्वभाव लिए रहेगा, तो घर नहीं चल पाएगा। घर के प्रत्येक व्यक्ति में तनाव और खिंचाव होगा, इसलिए उसका दिमाग को शांत रहना नितांत आवश्यक है। शांतचित्त होना चाहिए। तो शांतचित्त के लिए, सुख और शांति के लिए उनके कमरे को नीले रंग से सजानी चाहिए। नीला रंग होता है ठंडा रंग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, बैठक कक्ष की सज्जा की जानी चाहिए कैसे? पीला रंग से, नारंगी रंग से या लाल रंग से, या सभी रंग? किसी रंग से भी कर सकते हो, पीला, नारंगी, लाल, किस रंग से करना चाहिए? बैठक कक्ष की सज्जा के लिए आप तीनों रंग का उपयोग में ले सकते हैं, पीला भी, नारंगी भी, लाल भी, क्योंकि बैठक कक्ष का जो होता है वह बहुउद्देशीय कमरा होता है, मल्टीपर्पस रूम होता है, इसलिए इसमें वैसे रंगों का उपयोग करना चाहिए जो रंग गर्म हो, क्योंकि इनमें प्रसन्नता, विविधता, खुशी और उल्लास, जो मैंने रंग बताए हैं आपको, पीला, नारंगी, लाल, ये इसके परिचायक होते हैं, प्रसन्नता का, खुशी का, विविधता का। तो बैठक कक्ष में अतिथि भी आते हैं, घर के सदस्य भी बैठते हैं, बातचीत करते हैं, तो ये कमरा आपका चटकीला होना चाहिए, मतलब कि गर्म रंगों से सजा होना चाहिए, तब बैठने वाले की भी मज़ा आता है। अगर इस कमरे को आप कूल कलर कर दोगे तो सही नहीं रहेगा। हरे नीले से इसको पोत दो या सफ़ेद से पोत दो, आनंद नहीं आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका, स्नान गृह की सजावट की जानी चाहिए। बाथरूम, बाथरूम की सजावट किस रंगों से की जानी चाहिए, उसका दीवार किस रंग से पुता हुआ होना चाहिए? बाथरूम की हल्का नीला, क्रीम या आइवरी। आइवरी कहते हैं हाथी के दांत का जो रंग होता है उस रंग को हम आइवरी बोलते हैं। तो स्नान गृह की सजावट कैसी की जानी चाहिए? हल्का नीला, क्रीम या आइवरी या उपरोक्त सभी। करेक्ट आंसर आपका क्या है? उपरोक्त सभी। हल्का नीला, क्रीम, आइवरी, क्योंकि स्नान गृह में स्वच्छता का विशेष ध्यान दे रखा जाता है। तो जब सफ़ेद होगा या आइवरी कलर होगा तो आपको दिखाई पड़ जाएगा कहाँ गंदगी है, उस गंदगी को आप साफ कर लेते हैं। आधुनिकता में क्या लोग करते हैं कि गंदगी दिखाई नहीं पड़े, इसलिए ऐसे कलर का उपयोग करते हैं जिसमें कि गंदगी छिप जाए, जो कि ये सही नहीं है। वास्तु के हिसाब से अगर आप देखोगे तो हम कहते हैं गगन का रंग नीला होता है और पानी का रंग भी नीला होता है। तो स्नान वास्तुशास्त्र भी कहता है कि आप अपने बाथरूम को नीले रंग से, उसकी दीवार को नीले रंग से पोतिए, तब घर में सुख और शांति समृद्धि आएगी। और हमारा सजावट भी यही कहता है कि सफ़ेद या आइवरी रंग या हल्का नीला रंग का उपयोग आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका भंडार। तो भंडार कक्ष की पुताई की जानी चाहिए सफ़ेद रंग से, पीला रंग से, हरा रंग से या भूरा रंग से। भंडार गृह करेक्ट आंसर है भंडार गृह की सजावट सफ़ेद रंग से करना चाहिए। अधिकांश लोग क्या करते हैं, पहले ज़माने में लोग भंडार कक्ष को बिल्कुल अंधेरे कमरे में डाल देते थे। जो कमरा सबसे अंधकार में है उसको उन्होंने भंडार कक्ष के रूप में उपयोग किया।
दिखाई नहीं पड़ेगा। तो भंडार कक्ष की पुताई सफ़ेद रंग से किया जाना चाहिए, जहाँ की आपको प्रॉपर लाइट मिलती रहे। और ये कंसेप्ट अब चेंज हुआ, अब जो मकान बनने लगे हैं, घर बनने बनाए जाने लगे हैं, उसमें भंडार कक्ष को प्रॉपर जगह मिला है, स्टोर रूम को जगह मिला है। और कई घरों में मैं तो ऐसा भी देखती हूँ कि भंडार कक्ष बनाए नहीं जाने लगे हैं, क्योंकि लोग हो गए हैं एक या दो परिवार वाले, तो थोड़ी सी चावल, थोड़ी सी दाल, थोड़ी सी सब्जियाँ, थोड़ी सी और दूसरे चीज़ सामान चाहिए, तो भंडार कक्ष की आवश्यकता ज़्यादा है नहीं। सब अभी अपने कमरों में, सबके कमरे में एसी लगे हैं, कूलर लगे हैं, पंखे लगे हैं, हर कमरे में अलमारियाँ हैं, तो भंडार कक्ष उन्होंने अलग से बनवाया नहीं है। लेकिन जब कभी भी भंडार कक्ष अगर है तो उसकी पुताई सफ़ेद रंग से किया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उत्तर पूर्व दिशा में कमरों को सजाना चाहिए। उत्तर पूर्व दिशा में कमरों को सजाना चाहिए, पहला गर्म रंगों से, दूसरा ठंडे रंगों से, तीसरा उपरोक्त दोनों ही, और चौथा इनमें से कोई नहीं। कौन सा करेक्ट आंसर है? इसमें करेक्ट आंसर है उत्तर पूर्व दिशा में कमरों को सजाना चाहिए गर्म रंगों से। कैसे सजाना चाहिए? गर्म रंगों से सजाना चाहिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, दक्षिण पश्चिम दिशा वाले कमरों को सजाना चाहिए। जो कमरा दक्षिण दिशा में है और पश्चिम दिशा में है उस कमरों को सजाना चाहिए। कैसे? गर्म रंगों से, ठंडे रंगों से, या उपरोक्त दोनों ही, या इनमें से कोई नहीं। ये क्वेश्चन भी आपके ऊपर छोड़ते हो। तो तीन क्वेश्चंस मैंने आपके ऊपर छोड़ा है, देखते हैं इसका जवाब क्या है और इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। पिछले बार जो मैंने क्वेश्चंस पूछे थे बच्चों ने, कुछ बच्चों ने जवाब सही दिया है, एक दो बच्चों ने कि हाँ मैडम लाल रंग हमें दूर से दिखाई पड़ता है इसलिए ये खतरे की निशानी होता है, तो जब ट्रेन को रोकना होता है, बस को रोकना होता है या ट्रैफिक लाइट होती है तो रेड कलर की होती है क्योंकि दूर से हमें दिखाई पड़ता है लाल रंग। तो चलिए आज मैंने अपने इस वक्तव्य को यहीं विराम देती हूँ। नेक्स्ट टाइम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक तो मुझे जाने की इजाज़त, बाय बाय।